पूजा Bhatt एक अच्छी Actress थी, अपने Career में ठीक कर रही थी, लेकिन अपने एटीट्यूड और अपने बिहेवियर के कारण उन्होंने अपने Career को बर्बाद कर दिया। पूजा Bhatt ने अपनी ज़िंदगी में सिर्फ अपना ही Career नहीं, बल्कि अपनी एक बहन का भी Career ख़राब कर दिया, जो फिल्म इंडस्ट्री की Family में होने के बावजूद, इर्द गिर्द डायरेक्टर प्रोड्यूसर्स के बीच होने के बावजूद इस इंडस्ट्री में सक्सेसफुल नहीं हो पाई। ये Actress और कोई नहीं बल्कि Kalyug Fame Smilie Suri है। Smilie Suri पूजा Bhatt की कजिन है। Smilie Suri Kalyug में हमें नजर आई थी और उसके बाद वो कहीं गायब सी हो गई। कम ही लोग जानते हैं कि Smilie Suri Kalyug से पहले पूजा Bhatt की फिल्म से लॉन्च होने वाली थी। स्माइली ने पूजा Bhatt की उस फिल्म के लिए बहुत मेहनत की थी। पूजा उस वक्त हॉलिडे नाम की एक फिल्म बना रही थी और उस फिल्म में उन्होंने Smilie Suri को लीड Actress के रूप में लिया था। स्माइली मुस्कान का किरदार निभा रही थी और डीनो मोरिया इस फिल्म की लीड एक्टर थे। ये एक शानदार जोड़ी होने वाली थी और Smilie Suri ने अपने आप को इस फिल्म के लिए बहुत प्रिपेयर रखा और फिल्म की शूटिंग भी शुरू हो गई। लेकिन शूटिंग शुरू होने के कुछ ही दिन में पूजा Bhatt ने Smilie Suri को इस फिल्म से निकाल दिया और चलता किया। कहते हैं कि पूजा Bhatt को स्माइली की एक्टिंग नहीं पसंद आई और उसके बाद ही पूजा Bhatt ने स्माइली को इस फिल्म से बाहर कर दिया। पूजा Bhatt की इस हरकत से Smilie Suri बहुत टूट गई थी। उनकी मेंटल स्थिति पर भी ये बात बहुत हावी पड़ी थी और कहते हैं कि इसी कारण स्माइली का Career उस तरह से टेक ऑफ नहीं हो पाया जैसा होना चाहिए था, क्योंकि पूजा Bhatt ने फिल्म से जब निकाला था और एक्टिंग खराब कहकर निकाला था तो मीडिया में उनकी ऑलरेडी नेगेटिव इमेज बन चुकी थी और नेगेटिव बातें मीडिया में पहुंच चुकी थी, इसीलिए स्माइली एक बड़ी Actress नहीं बन पाई। खैर, जहां स्माइली के साथ Career में उनकी ही बहन ने चीट किया, वहीं Personal Life में स्माइली को अपने पति से धोखा मिला, जिसके बाद वो डिप्रेशन में गई और मोटापे का भी शिकार रही। आज Smilie Suri एक पोल डांसर है और अक्सर वो अपने पोल डांस के वीडियोस शेयर करती रहती हैं।